हेलो फ्रेंड, आज आपको मैं ये सुतली से और एक पिन से बहुत सुंदर Tea coaster बनाना बता रही हूँ। सबसे पहले हम ये लूप बना लेंगे, करीब दो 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 चार मीटर लेके डबल करके, फिर इसके अंदर हम ये जैसे काज बटन करते हैं ऐसा करके हम नौ बार लूप बना लेंगे गोल गोल करके। ये देखिए मैंने नौ बार बना लिया। अब दूसरी लाइन में स्टार्ट करती हूँ जो इससे डबल रहेगी। नौ का हम इसको अठारह कर देंगे, तो इसको हम पिन की सहायता से अंदर डालेंगे और एक सुतली साथ में रनिंग चलेगी और दूसरी ये कांच के समान इसको हम निकाल लेंगे। तो ये इस तरह बनती जाएगी। तो ये देखिए ऐसे करके हम पांच लाइन बनाएंगे टोटल। तो ये मेरी दूसरी लाइन चल रही है, ये देखो दो हो गई, ये तीसरी हो गई। इसी तरह हम नौ का अठारह, अठारह का छत्तीस ऐसे बढ़ाते हुए जाएंगे। बस झोल नहीं आनी चाहिए और नहीं टाइट होना चाहिए। ये आप देखते जाओ, कहीं एक दो लूप कम ज़्यादा हो सकता है। बहुत ही सिंपल और इजी है। मात्र दस रुपये, दस रुपये भी नहीं है, आपको बीस रुपये की भी एक छोटी सी बंडल आती है, उसमें आप दो या तीन बना सकते हैं। तो Tea coaster आप इतना सुंदर बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हैं, जिसमें हमारा लागत बहुत ही कम रहेगी। ये देखिए मेरी पूरी पांच लाइन ये कंप्लीट होने वाली है। ये देखिए, ये देखिए, सिर्फ पिन की सहायता से बहुत ही सिंपल और इजी है, आप बहुत आसानी से इसको बना सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी झोल नहीं है, ये मेरी पूरी की पूरी बन गई। अब इसको यहाँ से काट के ग्लू से हम इसको अच्छी तरीके से चिपका देंगे। और इसको और भी सुंदर बनाने के लिए हम आप जो चाहे इस पर लेस वगैरह जो भी लगाना, पेंटिंग करना हो, लेकिन मैंने इसमें मोतियाँ लगा दी हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये मैंने इसमें मोती लगा दिए हैं। आप मैंने दूर दूर लगाई है, छः मोती लगाई है, आप बारह लगा दो, आप पूरा लगा दो एक लाइन से पूरा, जैसा भी लगाना चाहो आप लगा दीजिएगा। देखिए ये कितना सुंदर तैयार हो गया है। अब मैं दूसरा बताती हूँ। ये देखो मेरे पास ये पड़ा हुआ था, तो इसके ऊपर भी मैं सुतली से ग्लूगन, ग्लूगन से या फिर आप फेविकोल से, वैसे ग्लूगन से ज़्यादा आसानी से चिपक जाता है। तो ये ऐसे करके हम चारों तरफ से इसको ऐसे चिपकाते हुए जाएंगे। तो ये भी एक सुंदर सा हमारा Tea coaster बन के तैयार हो गया है।
तो ये देखिए, इसको चारों तरफ़ हम चिपका देंगे। इस पर भी आप पेंटिंग कर दीजिए, लेस लगा दीजिए, जो भी आपको करना चाहे बना दीजिए। लेकिन है ना, मैंने इस पर भी मोतियाँ चिपकाई हैं लास्ट में। ये देखिए, इसको अच्छी तरह से हम यहाँ चिपका देंगे। ये देखिए, पूरा चिपक गया है। ये दूसरा वाला Tea coaster तैयार हो गया है। इसमें भी मैंने मोतियाँ लगा दी हैं। आपके पास जो भी है, जो भी कोई भी चीज़ हो, वो आप यहाँ लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो। एक ये तैयार हो गया है। तो ये स्क्वायर का है। तो आप इस।